Hey guys, welcome to this video. तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे what is Docker, Docker क्या पर्पस को सर्व करता है और एंड में Docker के रिलेटेड एक डेमो परफॉर्म करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि Docker क्या है। तो Docker है वो एक container को रन करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। Docker है वो कोई भी लोकल लैपटॉप या फिर वर्चुअल मशीन में कहीं पे भी इंस्टॉल हो सकता है और वो एक पोर्टेबल वर्कलोड को सपोर्ट करता है। बेसिकली Docker है वो होस्ट मशीन पे इंस्टॉल होता है और हाइपरवाइजर टेक्नोलॉजी का यूज़ करता है एक से ज़्यादा container को एक साथ रन करने के लिए। बेसिकली Docker है वो होस्ट मशीन यानी कि अपनी जो होस्ट operating system होती है विंडोज़, ubuntu, लिनक्स या तो फिर मैक ओएस, उस पर हम इंस्टॉल कर सकते हैं और उस पर मल्टीपल container एक टाइम पे एक साथ रन कर सकते हैं। नेक्स्ट ये है कि Docker जो प्रॉब्लम सॉल्व करता है वो ये है कि it works on my machine. कई बार ऐसा एक सिनारियो आता है जैस जिसमें एप्लीकेशन हमारे लोकल मशीन में तो चलती है, लेकिन जैसे ही वो एप्लीकेशन को लाइव सर्वर पे डिप्लॉय करते हैं तो वहाँ पे उसका बिहेवियर चेंज होता है ड्यू टू सम रीजंस। ऐसा हो सकता है कि हमारी operating system और जहाँ पे हम डिप्लॉय कर रहे हैं वो operating system में कुछ डिफरेंसेस हो, या तो फिर कोई एक पैकेज जो हमारी एप्लीकेशन यूज़ कर रही है उसका वर्जन हमारे लोकल मशीन में और लाइव पे जहाँ पे हम डिप्लॉय कर रहे हैं उसमें डिफरेंस हो, तो ऐसे केस में एप्लीकेशन है वो दोनों ही जगह अलग अलग बिहेव करती है। तो ये प्रॉब्लम है वो बेसिकली Docker है वो सॉल्व करता है। Docker है वो हमारी एप्लीकेशन का जो भी पैकेजेस और सॉफ्टवेयर उसके साथ यूज़ हुए हैं उसको एक पैकेज में कंबाइन करता है और वो जो बंडल क्रिएट होता है उसको कहते हैं Docker इमेज। और Docker इमेज है वो कहीं भी हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बेसिकली कोई भी मशीन या तो फिर कोई भी operating system पे, और वो हर जगह पे सेम सिमिलरली ही बिहेव करेगा। और Docker हब जो कि Docker की इमेज रिलेटेड रिपोजिटरी है, वहाँ से हम कोई भी इमेज है वो हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर कोई हमें हमारी एक स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है जिसकी इमेज वहाँ पे पहले से एग्जिस्ट नहीं है तो हम हमारी इमेज खुद से भी बिल्ड कर सकते हैं बेसिकली। तो ये है Docker हब, जहाँ पे हम देख सकते हैं बहुत सारी रिपोजिटरीज यहाँ पे लिस्ट की हुई है। Alpine Linux, Nginx, BusyBox, then Ubuntu, Python. Basically इसमें से कोई भी रिपोजिटरी को हम पुल करके फिर उसका container है वो हमारे होस्ट system पे रन कर सकते हैं बेस्ड ऑन our requirement. तो अभी के लिए हमारे प्रैक्टिकल में अगर हम देखें तो हम पुल करेंगे एक अपाचे की इमेज और बाद में उस अपाचे की इमेज का container हम हमारी होस्ट system में रन करेंगे और देखेंगे कि उस अपाचे के अंदर जो हम एच टी एम एल फाइल्स रखते हैं उसको कैसे एक्सेस कर पाते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं apache2।
जो कि ubuntu का अपाचे है। अगर सेंटोएस का हुआ तो उसको एच टी टी पी से रिफ़र किया जा सकता है, एच टी टी पी डी से, तो फिर ये एच टी टी पी डी की इमेज भी यहाँ से मिल जाएगी। लेकिन फ़िलहाल हम ubuntu की अपाचे को यूज़ करेंगे, तो इसलिए apache2 को सर्च कर लेते हैं और ये जो इमेज है उसके डिटेल में चले जाते हैं। तो यहाँ पे एक कमांड दिखेगा, Docker पुल कमांड। तो हमें यही कमांड के थ्रू ये जो इमेज है उसको हमारे लोकल मशीन में पुल करना है। तो इसके लिए चले जाते हैं टर्मिनल में और टर्मिनल पे ये कमांड सिंपली रन कर लेते हैं। तो ये जो इमेज के वेरियस लेयर्स हैं उसको पुल करने लगा है। ओके, तो हमारी जो ये apache2 की इमेज है वो हमारे लोकल मशीन में सेव हो चुके हैं। तो इसको अगर हम वेरीफाई करना चाहें तो उसके लिए कमांड है Docker images, और जितनी भी images हैं वो यहाँ पे लिस्ट होके आ जाएगी। अभी के लिए एक इमेज है ubuntu slash apache two और उसकी साइज़ और कब क्रिएट हुई है और इमेज आईडी सब कुछ यहाँ पे लिस्ट आउट हुआ है। तो इसी इमेज के बेस पे हमें क्रिएट करना है एक container. तो इसके लिए कमांड है Docker रन। ये इमेज से हम कितने भी container क्रिएट कर सकते हैं बेस्ड ऑन our requirement. और क्योंकि ये हमें डीमन मोड में रन करना है तो इसके लिए फ्लैग है डैश डी, और अपाचे है तो अपाचे है वो पोर्ट 80 पे रन होता है। तो उसका जो पोर्ट 80 है वो अगर हमारे लोकल के पोर्ट के साथ मैप करेंगे तभी हमें अपाचे का कुछ भी आउटपुट है वो हमारे लोकल के ब्राउज़र में दिखेगा, क्योंकि ये container है उसमें जी यू आई इंटरफेस नहीं हो। तो इसके लिए इसके इसका जो पोर्ट है जिस पे अपाचे रन होगा उसको हमारे लोकल के पोर्ट के साथ मैप करना पड़ेगा। और क्योंकि हमारे लोकल में ऑलरेडी एक अपाचे चल रहा है 80 पोर्ट पे, तो हमारे लोकल का पोर्ट है वो कुछ 80 ना रखते हुए कुछ और पोर्ट रखेंगे जिसको container के 80 नंबर के पोर्ट के साथ मैप करेंगे। तो इसके लिए अगेन एक फ्लैग है डैश पी, और यहाँ पे आएगा हमारे लोकल मशीन का पोर्ट जो कि है 8080। हम कोई भी पोर्ट रख सकते हैं जो कि यूज़ में ना हो। तो अभी के लिए रखते हैं 8080 और container का पोर्ट रखते हैं 80, क्योंकि container में जो अपाचे रन हो रहा है वो 80 नंबर के पोर्ट पे रन हो रहा है, तो उसका 80 नंबर का पोर्ट लोकल के 8080 के साथ मैप करते हैं और उसके साथ container का कुछ यूनिक नाम देते हैं, लेट से apache2 dash one. और कौन सी इमेज का हमें ये container क्रिएट करना है, तो इसके लिए ये जो इमेज का नाम है वो यहाँ पे दे देते हैं और हिट एंटर।
तो यहाँ पे ये कुछ रैंडम नंबर है वो रिटर्न हुआ है और हमारा container है वो रन होने लगा है। ये कंफर्म करने के लिए अगेन कमांड से चेक करते हैं Docker PS and enter. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये container का आईडी है जो कि यूनिक है और ये हमारी इमेज है उसका एक container रन हो रहा है और अपाचे इसके अंदर रन हो रहा है और कब क्रिएट हुआ है उसका क्या स्टेटस है और कौन से पोर्ट है वो हमारे लोकल से बाइंड हुए हैं वो भी यहाँ पे लिस्ट आउट हुए हैं। तो 8080 लोकल के पोर्ट के साथ container का 80 नंबर का पोर्ट यहाँ पे बाइंड हुआ है और उसका नाम क्या है apache2-1, वो भी यहाँ पे दिखा रखा है। तो अगर हम ये जो 8080 पोर्ट है उसको हम चेक करें तो हम देख सकते हैं कि ये अपाचे रन हो रहा होगा। तो इसके लिए चले जाते हैं एक न्यू टैब में लोकल होस्ट स्लैश कोलन एटी एटी और एंटर। तो यहाँ पे हम देखें कि ये जो अपाचे हो रहा रन हो रहा है वो हमारे container से आके रन हो रहा है। अगर अगर हम ये फाइल है जो index dot H T M L जो डिफ़ॉल्ट है जो container के अंदर है उसको अगर हम चेंज करना चाहें तो उसके लिए हमें container के अंदर एंटर करना पड़ेगा। तो अगर ये फाइल्स को मुझे चेंज करना है तो मुझे एंटर करना पड़ेगा ये container के अंदर, क्योंकि अभी ये जो मैं टर्मिनल पे हूँ वो मेरे होस्ट मशीन का टर्मिनल है। अगर मुझे container के अंदर कुछ चेंज करना है तो मुझे ये आईडी के थ्रू ये container के अंदर एंटर करना पड़ेगा। तो इसके लिए कमांड है Docker एग्जीक्यूट, और क्योंकि मुझे इंटरेक्टिव मोड में अंदर जाना है, मुझे जो टर्मिनल चाहिए वो container का टर्मिनल चाहिए, तो इसके लिए कमांड है Docker execute dash I T interactive mode के लिए, और फिर ये container का आईडी और बैश। यहाँ पे कोई भी कमांड मुझे रन करना है तो मुझे बैश कमांड प्रॉम्प्ट में अंदर जाना है, तो इसके लिए बैश। बेसिकली यहाँ पे मैं कॉपी मूव कोई भी कमांड है वो रन कर सकता हूँ ये container पे, लेकिन फिलहाल मुझे टर्मिनल के अंदर एंटर करना है तो इसके लिए बैश। तो ये जो टर्मिनल आया वो है मेरे container का टर्मिनल। तो इसमें अगर हम देखें तो क्योंकि ये भी ubuntu है तो इसका भी जो अपाचे का डॉक्यूमेंट रूट होगा वो सेम होगा, C D slash var slash triple W slash H T M L. Let me clear this. तो यहाँ पे ये जो index dot H T M L है वो index dot H T M L का आउटपुट यहाँ पे जो हम देख रहे हैं वो है। तो इसको अगर हम चेंज करना चाहें तो लेट से इसको रीनेम कर देते हैं और एक नई इंडेक्स फाइल क्रिएट कर लेते हैं। Let's say this is new index और इसको नाम देते हैं, इसको एच वन टैग में रख देते हैं ताकि ठीक से आउटपुट में दिखे, और स्लैश एच वन और यहाँ पे index dot H T M L. तो अभी हमारी इंडेक्स है वो हमने चेंज कर दी है, पुरानी इंडेक्स को नाम दे दिया ओल्ड एच टी एम एल और नई इंडेक्स क्रिएट कर ली है। तो यही चेंज हमें यहाँ पे भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे आ गया दिस इज़ न्यू इंडेक्स. और अगर हमें कोई भी एक्स्ट्रा फाइल्स भी रखनी है इसके डॉक्यूमेंट रूट के अंदर तो हम यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। लेट से टच test dot H T M L और लेट से इको टेस्ट फाइल और इसको हम इसमें राइट करवा देते हैं। तो ये भी हम यहाँ पे जाके देखें test dot H T M L, तो यहाँ पे उसका आउटपुट देख सकते हैं टेस्ट फाइल का। लेकिन क्योंकि हमने यहाँ पे वॉल्यूम है, जैसे हम हमने पोर्ट बाइंड किया है 8080 लोकल के पोर्ट के साथ 80 container का पोर्ट बाइंड किया है, तो वो हम होस्ट मशीन से यहाँ पे ब्राउज़र के थ्रू एक्सेस कर पा रहे हैं ये सर्विसेज। वैसे ही अगर हमें फाइल्स को एक्सेस करना है, अभी क्या हो रहा है कि हमें फाइल्स को राइट या रीड या कुछ भी करने के लिए ये container के अंदर, container के टर्मिनल के थ्रू ये फाइल्स को क्रिएट करना पड़ रहा है। लेकिन अगर हम यही फाइल्स को होस्ट मशीन से एक्सेस करना चाहें तो इसके लिए हमें बाइंड करना होगा वॉल्यूम। तो अभी इसका जो वॉल्यूम है ये पाथ पे, उसको हमें बाइंड करना है हमारे लोकल मशीन के साथ। तो इसके लिए और एक container रन कर लेते हैं सेम इमेज का। तो पहले इसके लिए इससे बाहर निकल जाते हैं और अगेन Docker images करके देख लेते हैं और वापस और एक टर्मिनल रन कर लेते हैं। पहले यहाँ पे एक डायरेक्टरी क्रिएट कर लेते हैं जिसमें हम वॉल्यूम बाइंड कर सके। Let's say apache two dash doc root, ऐसा करके एक डायरेक्टरी बना लेते हैं होस्ट मशीन के होम में। ओके, तो यहाँ पे ये डायरेक्टरी बन चुकी है, इसका पाथ चेक कर लेते हैं। तो पूरी डायरेक्टरी का पाथ हुआ home ubuntu slash apache two document root. इस डायरेक्टरी को जो कि हमारे होस्ट मशीन में है उसको मैप करना है ये डायरेक्टरी से, जो कि होगी container के अंदर की डायरेक्टरी। तो इसके लिए हम और एक container रन करेंगे विथ सेम इमेज। तो again docker run dash D dash P, और इस बार क्योंकि 8080 पोर्ट जो कि लोकल मशीन का है वो ऑलरेडी ऑक्यूपाइड है फर्स्ट container जो हमने क्रिएट किया उससे। तो अभी हमें लोकल का कोई और पोर्ट यूज़ करना पड़ेगा, लेट्स से 80 90। और अगेन क्योंकि ये container नया रन होगा तो उसमें जो अपाचे चल रहा होगा वो अगेन 80 पोर्ट पे ही चलेगा। तो अगेन यहाँ पे पोर्ट 80 और उसका नाम देते हैं apache2-2 और यहाँ पे आएगा इमेज का नाम जो कि सेम इमेज, सिर्फ हमें उसका अलग से container रन करना है। और यहाँ पे मुझे एक और ऑप्शन देना है वॉल्यूम रिलेटेड, तो उसके लिए फ्लैग आएगा डैश वी और यहाँ पे जैसे हमने पोर्ट बाइंड किया वैसे ही वॉल्यूम बाइंड करने के लिए लेफ्ट साइड आएगा होस्ट मशीन का वॉल्यूम और कोलन करके जो राइट साइड आएगा वो आएगा container का वॉल्यूम और रन। तो अभी दूसरा container क्रिएट हो गया है। Let's check with the help of Docker PS. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि दूसरा container apache2-2 यहाँ पे रन हो रहा है। तो ये जो दूसरा container है वो होस्ट मशीन का 80-90 पोर्ट को उसको यूज़ कर रहा है। तो इसको अगर हम ब्राउज़र में जाके देखें, यहाँ पे इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि इसमें test dot H T M L नहीं है तो उसको निकाल देते हैं और एंटर। तो यहाँ पे हम देखें कि कोई भी डायरेक्टरी अवेलेबल नहीं है। इसका रीज़न ये है कि हमने जो होस्ट मशीन पे डायरेक्टरी क्रिएट की है उसके अंदर कुछ भी कंटेंट नहीं है और वो मैप हुई है container के डॉक्यूमेंट रूट से। तो जो भी हम होस्ट मशीन की डायरेक्टरी को मैप करेंगे तो उसके अंदर का कंटेंट है वो container के अंदर जो डायरेक्टरी है उसको रिप्लेस कर देगा। लेकिन फिलहाल हमारी, हमारी जो होस्ट मशीन की डायरेक्टरी है उसमें कोई भी कंटेंट नहीं था, तो वहाँ पे भी जो index dot H T M L जो डिफ़ॉल्ट फाइल थी वो भी रिमूव हो गई। तो इसके लिए हमें ये जो होस्ट मशीन पे डायरेक्टरी क्रिएट की है हमने उसमें जाके कुछ एच टी एम एल फाइल्स है उसको रखना पड़ेगा। तो इसके लिए चले जाते हैं Docker, उसके पाथ पे, पाथ था होम पे तो apache2 डॉक रूट, तो इसमें चले जाते हैं apache2 और डॉक रूट। यहाँ पे हमें क्रिएट करनी है हमारी index dot H T M L. तो यहाँ पे लोकल के प्रॉम्प्ट से लेट्स से इको, ये हमारे होस्ट मशीन का पोर्ट है, लोकल का पोर्ट है, लेट्स से एच वन, और यहाँ पे दे देते हैं सेकंड container इंडेक्स फाइल और एच वन क्लोज, और इसको लिख देते हैं index dot H T M L, क्योंकि ये जो पाथ है वो container के, हमारे दूसरे container के डॉक्यूमेंट रूट के साथ मैप है। तो यहाँ पे हम जो भी ऑपरेशन करेंगे वो बाय डिफ़ॉल्ट वहाँ पे होते जाएंगे। जैसे ही हम index dot H T M L create करेंगे वहाँ पे भी index dot H T M L create हो जाएगी। तो अभी अगर हम ब्राउज़र में जाके देखें, यहाँ पे रिलोड करें, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारी इंडेक्स फाइल है वो container के अंदर भी क्रिएट हो गई है, क्योंकि दोनों वॉल्यूम है वो मैप्ड है, दोनों वॉल्यूम एक है। तो अभी कोई भी फाइल को क्रिएट, एडिट, डिलीट करने के लिए मुझे container के अंदर, container के टर्मिनल के थ्रू जाना नहीं पड़ेगा, वो बेसिकली मैं अपने होस्ट मशीन से ही कर पाऊंगा। यहाँ पे मैं कुछ भी कर सकता हूँ, कोई भी फाइल क्रिएट कर सकता हूँ लोकल के टर्मिनल से या तो फिर लोकल में एडिटर से या किसी भी तरह। यहाँ से अगर मैं वी एस कोड ओपन करके भी कोई फाइल क्रिएट करना चाहूँ तो वो भी मैं कर सकता हूँ। लेट्स से test one dot H T M L और उसमें कंटेंट लिखते हैं लेट्स से एच वन और second container test file is here. इसको सेव किया और ये जैसे ही हम फाइल यहाँ पे क्रिएट करेंगे वो सेम फाइल container के अंदर भी क्रिएट हो जाएगी। तो यहाँ पे जाके उसको भी हम रन कर सकते हैं। लेट्स से टेस्ट, क्या नाम था, test one dot H T M L. तो यहाँ पे हम उसका कंटेंट भी देख सकते हैं। सिमिलर चीज़ हम container के अंदर जाके भी चेक कर सकते हैं टू वेरीफाई कि एक्चुअल में ये फाइल यहाँ पे क्रिएट हो रही है या नहीं। तो इसके लिए वापस इसमें चले जाते हैं और सेकंड container के अंदर उसके टर्मिनल के अंदर एंटर कर लेते हैं। Let's say docker execute again, interactive mode के लिए I T और, और बैश। तो अभी ये जो हम आए हैं वो है सेकंड container का टर्मिनल। तो यहाँ पे चले जाते हैं सी डी वेयर ट्रिपल डब्ल्यू और एच टी एम एल में। यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे सेम दो फाइल यहाँ पे हमें दिखेगी। जैसे ही हम मैं यहाँ पे नई फाइल क्रिएट करूँगा वैसे ही वो वहाँ पे भी क्रिएट हो जाएगी। Let's say sample dot H T M L जैसे ही क्रिएट की और यहाँ पे अगर दूसरी बार अगर लिस्ट कमांड फायर करूँ तो वो फाइल यहाँ पे भी दिखेगी। बेसिकली सेम वॉल्यूम है वो मैं होस्ट के थ्रू एक्सेस कर पा रहा हूँ। इसके लिए मुझे टर्मिनल के अंदर एक्सप्लिसिट एंटर होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर एक container दूसरे container से आइसोलेटेड मोड में रन होता है। जो भी मैं ऑपरेशन container वन में परफॉर्म करूँगा वो container टू में इफेक्ट नहीं होगा। जो भी टाइम हम हमें वो container की रिक्वायरमेंट नहीं होगी वो हम डायरेक्टली डिलीट कर सकते हैं। तो ये जो container है वो हम डिलीट करके देखते हैं। तो इसके लिए यहाँ से एग्जिट हो जाते हैं और अगेन Docker पीएस, तो ये container का लिस्ट है। तो container को रिमूव करने से पहले हमें container को स्टॉप करना पड़ेगा, क्योंकि अभी ये container रन हो रहे हैं, अप है, तो मुझे ये container को पहले स्टॉप करना पड़ेगा। तो इसके लिए कमांड है Docker स्टॉप और container का आईडी। तो हम ये जो पहले वाला container है उसको स्टॉप कर देते हैं, स्टॉप। तो यह container है वो स्टॉप हो गया है। तो अभी अगर हम Docker पीएस करें तो सिर्फ एक ही container दिखाएगा जो कि अप एंड रनिंग है। अगर हमें सारे container देखने हैं जो कि स्टॉप और रनिंग कोई भी स्टेट हो, तो उसके लिए फ्लैग है Docker P S dash A। तो हमें जो स्टॉप्ड है वो भी यहाँ पे दिखेगा और उसका स्टेटस दिखेगा एग्जिटेड 137 26 सेकंड्स अगो। तो अभी हमें ये जो container है हमने स्टॉप कर दिया है वो अभी हमें रिमूव करना है। तो इसके लिए Docker आरएम और अगेन container का आईडी और रिमूव। तो ये Docker है उसका container रिमूव हो गया। जैसे ही हम container को रिमूव करते हैं तो वो container स्पेसिफिक चेंजेस है वो भी चले जाएंगे। बेसिकली हमने जो index.html में चेंज किया था वो भी container रिमूव होने के साथ वो भी चला जाएगा। और जैसे ही हम फ्रेश container क्रिएट करेंगे वो स्क्रैच से ही क्रिएट करेगा नई index.html। तो अगर हमें वो चेंज है वो परसिस्ट रखना है तो ऐसे केस में हमें वॉल्यूम है उसको होस्ट के साथ बाइंड करवाना पड़ेगा। तो ऐसे केस में अगर हम container रिमूव भी करते हैं तो वो चेंजेस सिर्फ container के अंदर नहीं है बल्कि होस्ट system के अंदर भी है। तो वो container रिमूव हो जाएगा, लेकिन जो हमारे चेंजेस है वो हम हमारे लोकल मशीन के थ्रू सेव कर सकते हैं। तो अभी हमने जब ये पहला container रिमूव किया तो उसका कोई वॉल्यूम है वो होस्ट मशीन के साथ बाइंड नहीं था, तो उसके अंदर जो चेंजेस थे वो container के साथ ही रिमूव हो गए। तो अभी अगर हम दूसरा container है वो रिमूव भी करते हैं तो चेंजेस जो container के अंदर हैं वो सब चले जाएंगे, लेकिन उसका जो वॉल्यूम जो कि होस्ट system के साथ बाइंड है उसमें कुछ चेंजेस नहीं होगा। तो उसको रिमूव करके चेक कर लेते हैं। Docker आरएम, पहले उसको स्टॉप करना पड़ेगा, Docker स्टॉप और container का आईडी और Docker आरएम उसको रिमूव करने के लिए। तो अभी ये container है वो रिमूव हो गया। तो अभी अगर हम देखें तो कोई भी container नहीं है रनिंग और कोई container है ही नहीं, क्योंकि हमने दोनों container स्टॉप करके रिमूव कर दिए हैं। तो अभी कोई container नहीं है, सिर्फ इमेज है। तो अभी ये जो दूसरे container का चेंज है वो हमें यहाँ पे होस्ट system में देखने को मिलेगा, यहाँ पे जो कि हमने मैप किया था। तो हमारी इंडेक्स, सैंपल, टेस्ट सभी यहाँ पे होस्ट system से उसका बैकअप मिल जाएगा, क्योंकि हमने at the time of container creation उसका वॉल्यूम है वो लोग होस्ट के वॉल्यूम से बाइंड किया था। तो ऐसे केस में हम ये जो डेटा है उसको सेव कर सकते हैं। In the end let's delete the image as well. तो इमेज को लिस्ट कर लेते हैं। पहले एक ही इमेज है और उसको डिलीट करने के लिए Docker images अगेन और Docker इमेज आर एम और इमेज का नाम और या फिर आईडी भी ले सकते हैं। तो सारी images है वो रिमूव हो गई है। तो अगर हम यहाँ पे जाके देखें तो अभी फ़िलहाल हमारे पास कोई भी इमेज नहीं है। तो ये थी Docker के रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट Docker रिलेटेड वीडियो में। Till then have a nice time.